Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
तो दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। तो आज Xiaomi India में अपनी Mi 11 series के अंडर तीन नए डिवाइसेस को लॉन्च करने वाली है, जो कि पहले ही चाइना में लॉन्च हो चुके हैं। Mi 11 Ultra, Mi 11X और Mi 11x Pro हमें देखने को मिलेंगे। इनका लॉन्च इवेंट आज दोपहर 12 बजे से है। स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स इनके हमें पहले से ही पता हैं और इनकी इंडिया में लीक्ड प्राइसिंग भी सामने आई है। काफ़ी अग्रेसिव प्राइस टैग के साथ हमें ये देखने को मिलेंगे। साथ ही कंपनी अपनी Mi QLED TV को भी लॉन्च करने वाली है। Mi 11 series में Mi 11 ultra flagship device होगा और काफ़ी कमाल के फीचर्स के साथ हमें ये देखने को मिलेगा। बात करें Mi 11x और 11x Pro की तो ये अफोर्डेबल फ्लैगशिप्स कैटेगरी में आएंगे। ये दोनों Redmi K40 और K40 Pro Plus के रीबैज डिवाइसेस होंगे। Snapdragon 870 और 888 5G SoC के साथ हमें ये देखने को मिलेंगे। इनका लॉन्च इवेंट आज दोपहर 12 बजे से है और आप उसे हमारे चैनल phonly पर लाइव देख पाएंगे। इस वीडियो में मैं आपको इनके स्पेसिफिकेशंस, फीचर्स और एक्सपेक्टेड प्राइस के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन दबाने के बाद इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। पहले Mi 11 Ultra के फीचर्स की बात करें तो यह iPhone 12 Pro और Samsung Galaxy S21 Ultra तक को टक्कर देता है। इसमें 6.81 इंचेस का एक ऐसा AMOLED display, QHD+ resolution, 120 Hz refresh rate, HDR10+ support और 1700 nits की पीक ब्राइटनेस के साथ देखने को मिलेगा। गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन के साथ ये आता है। Snapdragon 888 5G SoC के साथ 12 GB तक की LPDDR5 RAM और 512 GB तक की UFS 3.1 storage options में ये आएगा। कैमरा सेक्शन की बात करें तो इसके बैक पैनल में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप होगा, जिसमें प्राइमरी 50 मेगापिक्सल सैमसंग का GN2 sensor OIS support के साथ, दूसरा 48 मेगापिक्सल सोनी का IMX586 periscopic telephoto lens और तीसरा सोनी का ही 48 megapixel ultra wide angle sensor मिलेगा। फ्रंट की साइड 20 मेगापिक्सल का पंच होल कैमरा इसमें होगा। पावर बैकअप के लिए 5000 mAh battery इसमें 67 what wired और 67 what he wireless charging support के साथ दी गई है। ये 8 GB RAM के साथ 256 GB storage में स्टार्टिंग 70 to 75,000 rupees के प्राइस टैग के आसपास देखने को मिलेगा। बात करें Mi 11x और 11x Pro की तो ये दोनों में ही प्रोसेसर और कैमरे को छोड़ के लगभग सेम ही फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं। इनमें 6.67 इंचेस का एक FHD+ display, 120 Hz refresh rate और 1300 nits की पीक ब्राइटनेस के साथ देखने को मिलता है। Mi 11x Snapdragon 870 वहीं 11x Pro Snapdragon 888 SoC के साथ देखने को मिलेगा।
कैमरा सेक्शन की बात करें तो दोनों में ही ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है। Mi 11X में 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर और वहीं 11x Pro में 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है। इसके अलावा एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो शूटर दोनों में ही दिया गया है। पावर बैकअप के लिए 4250 mAh battery इनमें 33 watt fast charging support के साथ मिलती है। बात करें एक्सपेक्टेड प्राइस की तो Mi 11X का 8 GB RAM plus 128 GB storage variant 30,000 rupees के प्राइस टैग के साथ आएगा। वहीं Mi 11x Pro इसी वेरिएंट के साथ 37,000 रुपीज़ की स्टार्टिंग प्राइस से देखने को मिल सकता है। इनका लॉन्च इवेंट आज दोपहर 12 बजे से है और आप उसे हमारे चैनल phonly पर लाइव देख पाएंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन दबाने के बाद इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए।